हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम अंकित सुगला है CCNA Routing & Switching इन हिंदी की इस सीरीज में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम जानेंगे IP addresses के और MAC addresses के बारे में इन दोनों में क्या difference है इनका use क्यों होता है और कैसे होता है समझते हैं हमारे जो IP addresses होते हैं IP addresses and MAC address यह दोनों ही address आपके PC को एक network में unique identify करने के लिए use होते हैं क्योंकि आपके network में 1000s, 5000s devices आपके network में हो सकती है यह आप internet के अगर बात करें जहापे आप Google access करते हैं different type of websites access करते हैं वहाँ पे तो thousands, lakhs, crores website users हैं जो access करते हैं तो वहाँ पे जो आप access करना चाहते हैं वह आप ही को आके यहाँ पे receive होता है, जैसे PCA open किया facebook.com या facebook की website को access करने के लिए request भीजी, तो request आपके PC से पहले switch पे जाएगी switch से then आपके router से जाएगी, then router से modern से होते हुए आपके internet के पाथ जाएगी internet मतलब जहाँ पर आपका facebook का server लगा हुए, जहाँ पर आपके websites या pages रखे हुए तो वो pages आप facebook का server है, यहाँ पर यह server है हमाले facebook, तो facebook के server पर एक day में एक second में, घंडे में thousand requests आती है, कि हाँ आपको facebook एकसेस करना है, तो इस तरीके से यह server कैसे आपके PC को uniquely identify करेगा, कि हाँ इसी PC, यह जो PCA है, इसी की request आई है, हमको यहीं पर open होना है, इसके लिए आपका IP address और Mac address यूज होता है कि एका large network में आपको uniquely identify किया जा सके, कि हाँ request आप ही से आई थी, आप ही को data send करना है, यह आप से receive करना है, तो क्या करेगा server यहां से request भेज़ेगा, तो यह router के पास आईगे, अब router आपका IP address के भिहाब पे आपको uniquely identify करेगा, कि यह जो request हमने आप है send की थी, उसका पे हमको send करना है data, जो facebook open करने की जो request आई थी, वो 192.168.1.5 से आई थी, यह router यह switch पे data भी लेगा, तो switch यहां पे Mac address के साथ में deal करेगा, और Mac address के भिहाब पे data को transfer करेगा, क्योंकि एक switch से कई सारे PCs आपके आपस में connected हो सकते हैं, और तब वो एक unique ID आपको Mac address को learn करेगा, देन आपको data आपके PC पे receive होगा, तो इस तरीके से एक network में आपके PC को uniquely identify किया जा सके, कि यह request आप ही की थी, यह data send किया गया है, इसके लिए हमारे दो address आपके PC पे use होते हैं, जिनको हम IP address and Mac address के नाम से जानते हैं, IP address मतलब internet protocol address and Mac address मतलब media access control, चलिए इनके बारे में थोड़ा और जानकारी लेते हैं, उनके बारे में समझते हैं, तो IP address जो हमारा होता है, इसको बोलते हैं, internet protocol address, IP address को हम logical address के नाम से भी जानते हैं, और IP address जो हमारे होते हैं, वो network layer पे work करते हैं, मतलब जो router या layer 3 switches, हमारे IP addresses के साथ में deal करते हैं, data को send करने के लिए network पे IP addresses का use होता है, जैसे IP provides unique addressing scheme and allow transmitting data over a network, मतलब एक network से different networks में, different networks में data को transfer करने के लिए IP address का use होता है, जो कि आपके network में, आपके PC का, आपके server का, एक unique ID होती है, हाला कि अगर देखा जा तो IP address आपका unreliable protocol है, क्यों, क्योंकि IP address जो है, वो administrator के द्वारा change किया जा सकता है, या change हो सकता, जैसे IP address can be changed by the administrator, तो IP address आपके PC पे दो type से आती है, एक statically configure होती है, या फिर dynamically configure होती है, statically administrator के द्वारा configure की जाती है, और dynamic IP addresses आपको DHCP server के द्वारा provide की जाती है, हाला कि दोनों ही IP addresses आपके change हो सकते हैं, तो जैसे आपका name है, वो name जो है आपकी unique ID नहीं है, क्योंकि name आपकी के name पे कई सारे लोग हो सकते हैं, और वो आपकी एक perfect या unique ID नहीं कहिए सकते हैं, इसकी तरीके से IP address जो है वो आपके network में unique तो होता है, बट change भी हो सकता है, तो इसलिए आप उसको uniquely, reliability के साथ आप उसको unique ID नहीं कहिए सकते हैं, तो IP address को हो logical addresses के भी नाम से जानते हैं, तो यह आगे जानते हैं, Mac address के बारे में, Mac address मारा क्या होता है, Mac address मतलब media access control, और Mac address को हो hardware address के नाम से भी जानते हैं, और Mac address is also known as physical address, physical address मतलब आपके PC का hardware address, and burn in address भी बोलते हैं, BIA, burn in address इसको इसके बोलते हैं, यह जो आपका address होता है, Mac, जिसको physical address जानते हैं, वो आपके NIC पे burn होता है, NIC का मतलब network interface card, जिसको आप Ethernet port बोलते हैं, वहाँ पे अपका जो Mac address होता है, वो burned होता है, यह आपका as a six digit of two digital hexadecimal value, where each set is separated by hyphen और colon, an example of this format, तो IP address जो आपका होता है, वो दो के set में होता है, इसको जैसे आपका यहाँ आपको show करा जा रहा है, यह एक आपका Mac address आपके PC का हो सकता है, जो की दो-दो के set में होता है, और यह एक hyphen या colon से भी इसको यहाँ पर separate हो सकता है, तो आपका media जो आपका Mac address होता है, वो not changeable होता है, कभी भी change नहीं हो सकता है, जैसे each NIC has unique and not changeable Mac address associated to it, Mac address जो आपका होता है, वो आपका Windows, HP, जो क्या करते है, manufacturer होते हैं, वो उसी आपके NIC पे आपके Mac address को burn कर देते हैं, इसको आप कभी भी change नहीं कर सकते हैं, और यह Mac address आपका all over world, आपका unique होता है, आप NIC को तोड़ के fake सकते हैं, बट कभी भी उसको change नहीं कर सकते हैं, यह आप Mac address के बारे में बहुत अच्छे से समझ लीजिए, कि आप इसको कभी भी change नहीं कर सकते हैं, जिसलिए यहां पे लिखा हुआ है, which is referred as a hardware address, और जो आपका Mac address होता है, Mac address आपका 48 bit address होता है, आपका जो address होता है, वो 48 bit का होता है, आपका media access control, तो चल यह आपका आगे और समझते हैं, इसके बारे में, आपका जो Mac address होता है, वो total आपका कितने bit का होता है, 48 bit, 48 bit का होता है, और 48 bit में आपका आज देखिए, यहां पे 3 white starting के जो 3 whites होती है, वो organization unique identifier, OUI के लिए assigned होती है, organization unique identifiers का मतलग, आपका जो vendor होता है, जैसे HP है, इनके लिए assigned होता है, इतनी bits, और जो आपका जो last 3 bytes जो आपका बचता है, या 24 bit यह आपका आचाता है, गर bit में का है, तो यह 24 और यह 24, 24, 24 bits में divided होता है, और यह 24 bits आपके NIC network interest space card के लिए specific होता है, और आपका जो Mac address होता है, Mac address works on the data link layer in the OSI model, मतलब switches और bridge जो होते हैं, वो आपके Mac address के भी आपके deal करते हैं, और आपका data link layer पे work करता है, तो अगर एक comparison में एक overview में आप रिकॉल करें, तो IP address एक आपका logical address होता है, और Mac address आपका hardware address होता है, Mac address भी और IP address दोनों ही unique होते हैं, बट IP address आपके network में change हो सकते हैं, बट Mac address को हम किसी भी condition में change नहीं कर सकते है तो आज की इस वीडियो में इतना ही and thank you for watching